हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो कि NTPC और Group-D और आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आगे भी इस सीरीज का कुछ क्वेश्चंस हो चुका है, आप अगर वो वो सब वीडियो नहीं देखे हैं तो काइंडली वो सब भी वीडियो देख लीजिएगा। तो शुरू करते हैं। Which of the following state does not have Panchayati Raj institution? इनमें से कौन सा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा नागालैंड, वन का सी। तो मैं क्वेश्चन देने के बाद थोड़ा सा कुछ वक्त लेता हूँ कि आप आंसर खुद ब खुद कर पाएँ, ठीक है। उसके बाद तो मैं आंसर बोल ही दूंगा, तो पहले खुद से ट्राई कीजिएगा। Next question, Rana Pratap Singh of Mewar was defeated by the Mughal army in the battle of. तो राणा प्रताप सिंह कौन से बैटल में हारे गए थे मुगल मुगल आर्मी से? नी, नीचे हिंट दिया हुआ है, हिंट के तौर पर यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हल्दी घाटी। तो अकबर और राणा प्रताप सिंह के बीच में हल्दी घाटी की लड़ाई में राणा प्रताप सिंह हारे गए थे, ठीक है। ये कब हुआ था हल्दी घाटी? पंद्रह सौ छिहत्तर में, ठीक है। तो ये ईयर याद रखेगा, पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी में जंग हुई थी, किसके किसके बीच में? अकबर और Rana Pratap Singh. Famous battle of Tali Talikota was fought in. तो बैटल ऑफ टालीकोटा जो था वो कब लड़ा गया था? ऑप्शंस ये हैं आपके, ठीक है। तो बैटल ऑफ टालीकोटा पंद्रह सौ पैंसठ में जंग लड़ी गई थी, ठीक है। इस बैटल ऑफ टालीकोटा में क्या हुआ था कि विजयनगर एम्पायर का खात्मा हो गया था, यानी कि डाउनफॉल ऑफ विजयनगर एम्पायर किसके किसके बीच में हुआ था? Fought between Vijayanagar empire and the Deccan of Deccan Sultan of Ahmednagar, ठीक है। तो अगर ये भी पूछ सकता है क्वेश्चन में कि विजयनगर एम्पायर कौन से बैटल के बाद डाउनफॉल हो गया, तो होगा बैटल ऑफ टालीकोटा, जो कि पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। इसका आंसर हो जाएगा A. Sher Shah defeated Humayun and capture Gaur in the battle of. Sher Shah ने गौर कैप्चर किया था हुमायूं को हरा के कौन से बैटल में?
ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बैटल ऑफ चौसा। आप इसको तुक्का लगा के भी यूज़ कर सकते हैं, क्यों-, क्योंकि शेरशाह का पीरियड कब से कब तक था अगर वो पता है आपको तो आराम से आंसर तक पहुंच सकते थे। ठीक है, तो शेरशाह ने दो बार हराया था हुमायूं को, बैटल ऑफ चौसा में और बैटल ऑफ कन्नौज में, जो कि चौसा लड़ी गई थी उनचालीस को और 1540 को बैटल ऑफ कन्नौज। दोनों बार ही शेरशाह ही जीता था। ठीक है, Who among the following started Bengal weekly newspaper Sambad Kaumudi in year अठारह सौ इक्यासी, इक्कीस, अठारह सौ इक्कीस, इक्कीस, ट्वेंटी वन में, अठारह, अठारह सौ इक्कीस में किसने संबोधि, संबाद कौमुदी न्यूज़पेपर निकाला था इनमें से? ठीक है, तो ये थे राजा राम मोहन राय। ठीक है, और राजा राम मोहन राय को राजा टाइटल किसने दिया था? ये अकबर टू यानी अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को यानी कि राम, राम मोहन राय को राजा टाइटल दिया था। ठीक है, इनके दो और भी न्यूज़पेपर हैं जैसे मराठा, अ, केसरी। ठीक है, Calcutta become the capital of British India in the year. तो ब्रिटिश के राज में कलकत्ता कैपिटल कब बना था? ऑप्शंस ये दिए हुए हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा 1772 में। ठीक है, अब ये, ये हम लोग जानते हैं कि कलकत्ता से शिफ्ट करके दिल्ली कब लेके गया था? 1911 में, है ना। Hepatitis affect which organ of the human body. Hepatitis जो बीमारी होता है वो ह्यूमन बॉडी के कौन से ऑर्गन को इफेक्ट करता है? ऑप्शंस ये दिए गए हैं आपके। ठीक है, तो इसको ये इफेक्ट डाल करवाता है ये लीवर को। ठीक है, हेपेटाइटिस हो जाने से हमारा लीवर ये हो जाता है, इफेक्ट पड़ जाता है। सेवन का A. How many organ system are present in the human body. Human body में कितने ऑर्गन्स होते हैं? ऑप्शंस ये दिए गए हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 11। हमारे बॉडी में कितने ऑर्गन्स हैं? 11 ऑर्गन्स हैं। अगर पूछेगा वर्टिब्रे, नंबर ऑफ वर्टिब्रे की ह्यूमन बॉडी में कितने होते हैं, वो 33 होते हैं। ठीक है, और अगर फेशियल बोन पूछे तो ये 14 होते हैं। ठीक है, और खोपड़ी में माने स्कूल में कितने होते हैं? 8 होते हैं। ठीक है, next, the credit of developing polio vaccine goes to. ठीक है, तो पोलियो का वैक्सीन कौन निकाला था? इन ऑप्शंस ये दिए गए हैं।
इसका आंसर हो जाएगा जॉन्स सॉल्क। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ ही सकता है कि पोलियो का वैक्सीन कौन निकाला था, तो ये John Salk. Which plant is affected by the black rust disease? Black rust disease, black rust कौन इनमें से किसको होता है ब्लैक रस्ट? तो इसका आंसर हो जाएगा वीट। वीट को होता है ब्लैक, ब्लैक रस्ट डिजीज। ठीक है, where is the Gaggal airport situated? Gaggal airport कहाँ पे है? गुजरात, हिमाचल प्रदेश, केरला, गोवा, इनमें से। तो आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। बेतला नेशनल पार्क इनमें से कहाँ में है? तो इसका आंसर हो जाएगा झारखंड, डी नंबर ऑप्शन। ठीक है, अब बेतला तो हो गया झारखंड में, वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो वाल्मीकि नेशनल पार्क ये बिहार में है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा बारह का D. Granite is an example of which type of rock? Granite जो है वो किस टाइप का रॉक है? तो इसका आंसर हो जाएगा इग्नस। ठीक है, थर्टीन का बी, थर्टीन का बी हो जाएगा। और इग्नस रॉक को ही क्या बोलते हैं? प्राइमरी रॉक या फिर बेसिक रॉक बोलते हैं। ठीक है, R N chemical symbol of which element? R N जो है कौन से, इनमें से कौन से का सिंबल है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा रेडन, चौदह का बी। अब देख लेते हैं रेडियम का क्या होता है, आर ए होता है। ठीक है, रेडियम का आर ए होता है, रेडन का आर एन होता है, रेनियम का आर ई होता है और रूथेनियम का आर यू होता है। ठीक है, एक बार देख लीजिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में यही सब क्वेश्चन हमारा नेगेटिव करवा देता है। ठीक है, देखिए आर रेडियम रेडन कंफ्यूजिंग है तो आप नेगेटिव कर सकते हैं, एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। रेडियम का होता है आर ए और रेडन का होता है आर एन। ठीक है, और रेनियम का तो आर ई और रूथेनियम का R U. If, if in any water body there is high B O D value then it is generally, अगर B O D, B O D का मतलब क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगर वाटर में बी ओ डी ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या होता है कि वाटर क्लीन है, पॉल्यूटेड है, हाईली प्रोडक्टिव है या अन या हाईली अनप्रोडक्टिव है।
ठीक है, तो इसका मतलब होगा आंसर बी, वेरी पॉपुलेटेड। देखिए बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का मतलब क्या होता है कि ऑक्सीजन की डिमांड कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, हाई, हाई ऑक्सीजन डिमांड है, यहाँ पे हाई दिख रहा है आपको, हाई बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है, माने ऑक्सीजन डिमांड किसमें होगा ज़्यादा, जब वाटर, वाटर क्या होगा, पोल्यूटेड होगा। वाटर अगर क्लीन रहता तो उसमें तो ऑक्सीजन का डिमांड कम होता, समझ में आ रहा है। ऑक्सीजन पहले से, वाटर अगर क्लीन है तो ऑक्सीजन पहले से है, तो उसमें ऑक्सीजन का और डिमांड तो नहीं है। लेकिन अगर वाटर क्लीन नहीं है, ठीक है, वाटर अगर पोल्यूटेड है तो उसमें ऑक्सीजन का डिमांड ज़्यादा होगा, समझ में आ रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह का बी, ठीक है। तो हम लोगों ने कुछ ही मिनट में पंद्रह क्वेश्चन किए हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो काइंडली लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिए कि कौन सा पार्ट अच्छा लगा है या कुछ नया कुछ बताना चाहते हैं, ठीक है, या कोई सजेशन हो तो। और लास्ट में मुस्कुराते रहिए, क्योंकि मुस्कुराते रहिएगा तो ज़िंदगी भी आसान हो जाएगी। Thank you so much for watching.